झुंझुनू में बीजेपी किसान जन आक्रोश महारैली आज ट्रैक्टर चलाकर पहुंचेंगे नेता कर्ज माफी व लंपी रोग के मुद्दे पर हल्ला बोल। भ्रष्टाचार में महिला अत्याचार पर सरकार को घेरने के बाद आज बुधवार को बीजेपी कर्ज माफी व लंपी रोग के मुआवजे के मुद्दे को लेकर गहलोत सरकार के खिलाफ हल्ला बोलेगी। झुंझुनू में आज बीजेपी की किसान जन आक्रोश महारैली होगी, जिसके बाद सभा का आयोजन होगा। रैली में किसान व नेता ट्रैक्टर लेकर शामिल होंगे। बीजेपी अध्यक्ष व झुंझुनू जिले के प्रभारी प्रभुलाल सैनी ने बताया कि किसान सभा में बड़ी संख्या में किसान और पशुपालक पहुंचेंगे। उन्होंने कहा कि सभा में पहले मोतीलाल कॉलेज से करीब 500 ट्रैक्टर से किसान व बीजेपी नेता रैली के रूप में पीरू सिंह स्टेडियम पहुंचेंगे। यहां किसान सभा आयोजित होगी, जिसे बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी, नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौर सहित बीजेपी के बीजेपी के बड़े नेता संबोधित करेंगे। किसान सभा को लेकर प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने कहा कि हमने इस महीने पहले अत्याचार को लेकर सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया, वहीं आज हम किसानों के मुद्दे पर झुंझुनू में सरकार को घेरने का काम करेंगे। सीपी जोशी ने कहा कि प्रदेश सरकार ने किसानों से कर्जा माफ करने का वादा किया था, लेकिन आज तक सरकार ने किसान का कर्जा माफ नहीं किया है, जिसके चलते किसानों की जमीन कुर्क हो रही है, उनके खाते एनपीए हो गए हैं। किसान सभा में ऐसे किसान शामिल होंगे जिनकी जमीन कर्जा नहीं चुकाने में कुर्क होने जा रही है। वहीं गहलोत सरकार लंपी रोग से अपने पशु गंवाने वाले पशुपालकों को चालीस चालीस हजार का मुआवजा देने की बात कहती है, लेकिन सरकार आंकड़ों को छुपा रही है, जिसके चलते सभी पशुपालक को मुआवजा नहीं मिल पा रहा है। किसान सभा में ऐसे पशुपालक भी पहुंचेंगे जिन्होंने लंपी रोग के दौरान अपने पशु खो दिए थे और आज तक उन्हें मुआवजा ही नहीं मिला। किसानों के बाद बीजेपी इसी महीने अठारह जुलाई को अजमेर में युवाओं के मुद्दों पर भी प्रदर्शन करेगी। बीजेपी का कहना है कि युवाओं को कांग्रेस की गहलोत सरकार ने हर पल धोखा दिया है, अड़ियल रवैया अपनाया और युवाओं को बर्बाद करने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। प्रदेश का यूथ आज आक्रोशित है। आए दिन होने वाले पेपर लीक से लाखों नौजवानों का भविष्य अंधेरे में है। शर्म की बात तो ये है कि गहलोत सरकार के मंत्रियों की सरपरस्ती में ही पेपर लीक की घटनाएं प्रदेश में हुई है, जिससे आज प्रदेश का युवा अपने आप को ठगा महसूस कर रहा है। राजस्थान की कांग्रेस सरकार ने आरपीएससी जैसी पवित्र संस्था को कलंकित किया है। गहलोत सरकार ने पेपर लीक प्रकरण में आरोपियों की पृष्ठभूमि की जांच किए बिना ही आरपीएससी के मेंबर नियुक्त किए, जिन्होंने राजस्थान के युवाओं के भविष्य से खिलवाड़ किया है। प्रदेश का युवा आगामी अठारह जुलाई को अजमेर के विशाल विरोध प्रदर्शन से कांग्रेस की गहलोत सरकार की कुर्सी को उखाड़ फेंकने का काम करेगा।